हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने हिंदी यूटूब चला है टेक आउनलाइन में तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं USB हेड़फोन कि कैसे आप USB जो होता है यह USB वाला हेड़फोन घर पर बना सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं और दिखे मुझे यह बनाने को पड़ा है आप सुच रहे होंगे कि यह बनाने से फायदा क्या है तो इसको मैं यूजब वाला हेडफोन बना लूँगा जो की आसानी से मेरे जो लेप्टाउप में हो चल जाएगा इसको आप लेप्टाउप डेक्स्टाउब मॉबाइल सब में कैसे आप बना सकते हैं कि USB हेडफोन वो भी पुराने हेडफोन को कनवाट करके और इसकी क्वालिटी उगारा जो होगी वो अन्बिल्ट बड़ होगी बहुत ही गजब की क्वालिटी आपको मिलेगी तो इसके लिए हमें चाहिए क्या होता है देखिए एक हमको चाहिए USB ड अब आप यह भी सूच रहे होंगे कि यह अगर कनवर्टर वाल लगा है तो मैं सिंपली अपना इसमें प्लग करके यूज कर सकता हूं लेकिन होता है कि पहली बात तो इसको लगाना पड़ता लगा कि फिर हेडफोन लगाया और फिर इसको निकाल के रखा यह सब निकालने भी अच्छी नहीं यह कब खीचा तो यह टूड भी जाता है और मुझे एक अच्छा सा दिखने वाला चाहिए हेडफोन कि हाँ जो मुझे किसी को पता भी ना चले कि मेरे लेप्टॉप में यह प्रॉब्लम है तो मैं करूंगा क्या इसकी मसीन जो है वो इस हेडफोन के अ वाला हूँ बीज बीज में मैं आपको इंट्रक्शन देता रहूंगा लेकिन आप वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आप जो जितनी भी वायरिंग है उसको आप समझ जाए और आसानी से आप हेडफोन यह बना सकें तो चलिए सुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हमने यहां की जो यूस्बी है इसकी वो रिमूब कर लिया है अब यूस्बी की जगह पर यह जो हमने यूस्बी एक्स्टेंशन लिया था यह यूसबी वाला वायर यहां पर हमको जोडना है यह यहां पर लगाना है और इधर ईद्धर हेड़सोन के कनेक्शन ऋ agi करने हैं यह हमारा हेटफोन का है और यह अगर माइक आप लगाना चाहिए तो माइक भी आप जोड़ सकते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं जल्द से इसको सोड़ कर लेता हूँ झाल मैं जल्द से इसक्राओ हो एक जल्द सकते हैं जल्द से इसicia हि pasti से जलुड़ कर लेकिम जल खार को है तो कर ट सेदू हैं जल बा उलत स некоторा है कि क्या बैंट्स तो आप देख सकते हैं जो हमारा कनेक्शन हो चुका है और अगर आप कोई इस तरह समझ नहीं आ रहा है तो आप USB को ऐसे रख करके ऐसे USB लगानी है और यहां से आप टेस्ट कर सकते हैं कि पहले नंबर पर कौन आएगा दूसरे नंबर पर कौन आएगा इसी तरह आपको sold करनी है तो यहां से मल्टीमेटर से आप टेस्टिंग करके ऐसे जोड़ सकते हैं क्योंकि हो सकता है आपके पास जो केबल हो उसका कलर जो वायर्स का कलर हो दूसरा हो तो आपको चेक करके जोड़ना है ठीक है अब यह जो है हमको यहां पर connection करना पड़ेगा speaker के connection हमारे यह तीन point है ठीक है तो जिसमें से एक common है और दो अलग-अलग है दो speakers के लिए तो चलिए देख लेते हैं तो friends मैंने इसको laptop से connect कर दिया है और यहां पर आप देख सकते हैं कि इसकी light जो है वो blink कर रहे है यानि की जो इसमें data है वो आ रहा है अब इसमें हम speaker लगा के check करेंगे कि जिससे हमारा speaker बजने लगेगा उस पर हम sold करनेगे ठीक है ब्रेंट्स तो पर चेक करेंगे हम लोग कि कौन से speaker के point है तो यहां पर एक speaker मैं मैं लगा के देख लेता हूँ इस टाइक में आपको हो सकता है सुनाई दे रहा हो तो हमारा एक point हमारा यह हो गया तो फ्रेंट्स जो हमारा common point है वो यह है ठीक है और यह हमारे left और right हो जाएंगे तो चलिए जल्दी से इनकों जोड़ एते हैं तो फ्रेंट्स हमारे connections जो हैं वो finally हो चुके हैं connection मैं आपको दिखा जैता हूँ कि यह वाला common हैगा यानि कि यह वाला point होगा वो दोनों में जाएगा और यह आप left right set कर सकते हैं तो अब हमने जोड़ दिया है यह भी connection आपको दिखा दूँ इस टाइप में कुछ किया है और यह मेरा common और यह left right अब इसको हम बंद कर देते हैं इसके अंदर और फिर हेड़फून को सुनके देखते हैं कि कैसा हमारा हेड़फून बना है और क्या feedback है इसका चलिए जल्दी से इसको बंद कर देते हैं घर चलिए इससे देखते हैं पार इस तरह का मारा बन गया है यह आप दिख सकते हैं यह तो फ्रेंड्स इस तरह से आप जो है वो यूजबी का हेड़फून बना सकते हैं अब इसको चेक करते हैं थोड़ा सा मैं सुना देता हूं आपको दोनों बज रहा है ठीक है फ्रेंड्स तो इस तरह से आप घर पर आसानी से एक हेड़फून को बना सकते हैं यूजबी वाला हेड़फून तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो पसंदा है तो प्लीज जा लाइक करना कीप सपोर्टिंग थैंक यू